हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब करके रख सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके यहाँ पे रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस है सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिए, अगर आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे हम लोग बात करने वाले दोस्तों दो धमाकेदार कंपनीज के बारे में, दो धमाकेदार स्टॉक्स के बारे में। बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है एंड एक एक कंपनी को हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। वैसे देखा गया तो इस कंपनी को मैं बहुत दिनों के बाद कवर कर रहा हूँ, वरना आपको पता है कि हमारा जो स्टाइल रहता है, पहले हम लोग कंपनी की बैलेंस शीट देखते हैं, फिर कंपनी का पीएनएल देखते हैं, जिससे आपको अंदाज़ा आना चाहिए कि हम लोग कौन सी कंपनी की बात करें। अगर आप मार्केट के प्रति सीरियस होंगे तो डेफिनेटली एक हैबिट के बाद, लगातार स्टडी करने के बाद आपको ये अनुमान लगाना थोड़ा सा आसान पड़ जाता है। बट जैसे मैंने कहा कि इस कंपनी के बारे में हम लोग बहुत समय के बाद बात कर रहे हैं, तो डेफिनेटली इस वक्त हम लोग कोई रिवर्स मोड में नहीं जाएंगे, पहले स्टार्ट कर लेते कंपनी के नाम के हिसाब से। एंड वो दोस्तों पहली कंपनी है पीवीआर लिमिटेड। यस दोस्तों, पीवीआर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये जो कंपनी है दोस्तों, अभी हम लोगों को ऐसा लगता है कि इनके बुरे दिन हम लोगों को खत्म होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। मल्टीप्लेक्स वाला बिजनेस है, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, थिएटर का इनका बिजनेस है यहाँ पे, राइट। एंड अगर आपको ये लगता है, मैं अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, मैंने शब्द इस्तेमाल किया है कि आपको, अगर आपको लगता है कि यहाँ पे मल्टीप्लेक्स का बिजनेस कब ग्रो होगा, कि जब इंडिया की, पूरे इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, फिल्म इंडस्ट्री अगर आपको लगता है कि बहुत अच्छा डिमांड में रहेगी, जो कि ऑलरेडी कई सालों से अच्छा करती ही जा रही है, पूरे भारत की मैं बात कर रहा हूँ, तभी जाके आप ऐसे कंपनीज पे दाव लगा सकते हो। तो मुझे तो पर्सनली लगता है कि यहाँ पे बीच में कोविड के चलते आप लोगों को पता है कि थिएटर्स बंद थे, बहुत सारे मूवीज़ डिले हो रहे थे, जितने भी मूवीज़ थे ओटीटी प्लेटफॉर्म के ऊपर रिलीज़ हो रहे थे। ऐसा लग रहा था कि वा-, कोविड कभी वापस जाएगा ही नहीं एंड इनका बिजनेस तो धज्जियां उड़ गई। एंड इसलिए बीच में मैंने भी वीडियो बना के आपको बताया था कि इस कंपनी से मैं तो फिलहाल एग्जिट कर रहा हूँ, बट अभी सब कुछ चीज़ें हट चुकी हैं, कंपनी का वा-, वापस बिजनेस ट्रैक के ऊपर देखने को मिल रहा है। एंड डेफिनेटली यहाँ पे इंडिया की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, film industry all over the India की मैं बात कर रहा हूँ, वो मुझे लग रहा है कि आने वाले समय में भी अच्छा ही करने वाली है। तो डेफिनेटली ये कंपनी हमें आने वाले समय में और भी ग्रो होते हुए देखने को ज़रूर मिलेगी। मैं अगेन कहना चाहूँगा, हर किसी का अपना अपना ओपिनियन अलग-अलग हो सकता है। प्लस अगर हम लोग बात करें पीवीआर को कंपटीशन देने वाला कौन सी कंपनी थी, तो वो कंपनी का नाम था आइनॉक्स लेजर। यस, आइनॉक्स बहुत अच्छा कंपटीशन दे रहा था। इरोस इंटरनेशनल को हम लोग पकड़ेंगे भी नहीं, वो तो एक पेनी स्टॉक है। सो आइनॉक्स लेजर की बात करें, ये एक दमदार कॉम्पिटिटर था इसका, बट अल्टीमेटली आप लोगों को पता ही है कि पीवीआर एंड आइनॉक्स का हम लोग को मर्जर होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ऑब्वियसली मर्जर का अनाउंसमेंट होना एंड मर्जर का एक्चुअल में एप्लीकेशन करना, इसके लिए बहुत समय लगता है, चाहे फिर वो H D F C, H D F C bank की बात हो या फिर L N T Infotech Mindtree की बात हो या फिर पीवीआर एंड आइनॉक्स की बात हो, टाइम लगता है, बहुत बड़ा प्रोसीजर रहता है। एंड प्लस शायद से इनके मर्जर को थोड़ा सा हम लोग कह सकते हैं और भी डिले हो, डिले मतलब प्रोसीजिंग, प्रोसीजिंग में और भी थोड़ा सा हम लोग को टाइम लगते हुए देखने को मिल सकता है, क्योंकि एक बार ये मर्ज हो गए तो शायद से इनका बिजनेस कंप्लीटली मोनोपोली टाइप भी यहाँ पे हो सकता है। सो इसीलिए कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का भी इन्वॉल्वमेंट शायद से भविष्य में हो सकता है, ये भी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल सकती है। बट उसके बावजूद अगर हम लोग बात करें तो पीवीआर का बिजनेस अभी हम लोग को बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। पाँच साल की बात करें तो आप देख सकते हैं चार्ट पैटर्न के ऊपर दोस्तों कंपनी इसके पहले बहुत अच्छा कर रही थी। इसके पहले मतलब ऑब्वियसली ट्वेंटी ट्वेंटी के पहले की हम लोग बात करें एंड ट्वेंटी ट्वेंटी में तो गिरना बहुत ही लाजमी सी बात थी। मैंने आप लोगों को भी बताया था, मैं तो निकल रहा हूँ यहाँ से क्योंकि धंधा ही नहीं होगा, मल्टीप्लेक्सेस बंद ही रहेंगे। एंड इनफैक्ट सारी चीज़ें स्टार्ट होने के बावजूद भी मल्टीप्लेक्सेस के बिजनेसेस 50% 60% की कैपेसिटी में चल रहे थे। बट फाइनली अभी सारी चीज़ें हट चुके हैं, लोग वापस पुराने समय से जैसे मूवीज़ देखने जाते हैं वैसे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड इसीलिए आप देख सकते हो कि इनका रिकवरी सडनली नहीं हुआ, बट टाइम लगा एंड अल्टीमेटली अभी हम लोग को वापस ये प्री कोविड लेवल तक अभी हम लोग को जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो डेफिनेटली अगर आप बिलीव करते हो कि इंडिया का फिल्म इंडस्ट्री जो बिजनेस है वो अच्छा करेगा तो आप जरूर पीवीआर इस कंपनी के बारे में विचार कर सकते हो। बारह से तेरह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, राइट। एंड आइनॉक्स के साथ इनका मर्जर हो जाने के बाद ऑब्वियसली इनका जो ऑलरेडी जो स्क्रीनिंग लगभग साढ़े आठ सौ स्क्रीनिंग देखने को मिलते थे हम लोगों को, राइट। मैं थोड़ा सा आप लोगों को इसके बारे में और भी न्यूज़ दिखाना चाहूँगा। यस, अभी आप लोग देख सकते हैं हम लोग आर्टिकल के ऊपर आ चुके हैं, हाल ही की रिसेंटली ही न्यूज़ है। आप यहाँ पे देख सकते हो PVR now operate the largest multiplex network with the 858 screens, 858 screens at 174 properties in 76 cities. India and Sri Lanka में भी हम लोग को देखने को मिल रहा है। हालांकि श्रीलंका को फिलहाल हम लोग काउंट नहीं करेंगे, वहाँ की स्थिति बहुत ही गंभीर देखने को मिल रही है, तो वहाँ से आने वाला रेवेन्यू ये बहुत ही कम रहेगा। बट मेजर जो बिजनेस है नो डाउट इंडिया से ही आता है। एंड जैसे मैंने कहा कि ये सारी चीज़ें और ऐड ऑन होने वाली है। वाई? बिकॉज आइनॉक्स की भी स्क्रीनिंग इसमें जुड़ने वाले हैं, तो बिजनेस और भी जोरों शोरों से यहाँ पे बढ़ने वाला है। एंड आपको मैं बताना चाहूँगा कि पीवीआर ने अनाउंस भी किया है और चार स्क्रीन हम लोगों को यहाँ पे मल्टीप्लेक्सेस है वो यहाँ पे उन्होंने एक जो मॉल है वहाँ पे उन्होंने ऑपरेट मतलब यहाँ पे ओपनिंग इसकी की है जो कि तेलंगाना में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं बिजनेस एक्सपांशन होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड इसके चलते यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो पीवीआर और भी अच्छा कर सकता है। तो ज़रूर अगर आप चाहो, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप इस कंपनी के एंड इसके बिजनेस को स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। बाकी सारी चीज़ें देखा जाए तो आप देख सकते हैं कंपनी का रिजर्व्स चौदह सौ, सत्रह सौ अच्छा कर रहा था, बट कोविड के चलते आप देख सकते हो सत्रह सौ से तेरह सौ वापस नीचे आ गया, राइट। तो इंपैक्ट तो ज़रूर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला था, बट अल्टीमेटली अभी की अगर हम लोग बात करें तो कंपनी वापस कमबैक कर चुकी है। एंड खास करके अगर आप देखोगे, ये देखिए return on equity, capital employed सब कुछ माइनस में चला गया था, क्योंकि कर ही क्या सकते हैं जब आपका बिजनेस के ऊपर ही ताला लगाया जाएगा, रेस्ट्रिक्शन लगाया जाएगा, तो आपका इनकम होगा कैसे। सो अल्टीमेटली आप देख सकते हैं कई क्वार्टर से पीवीआर यहाँ पे देखिए माइनस में ही चल रहा था, माइनस माइनस माइनस। इसके पहले भी आप देख सकते हैं, देखिए पूरा क्वार्टर यहाँ पे माइनस में चल रहा था, नो डाउट कोविड के चलते। इसके पहले कंपनी माइनस में नहीं चल रही थी, इसके पहले कंपनी अच्छा खासा ही प्रॉफिट कर रहा था, बट वो दिसंबर 2019 की बात थी। जैसे 2020 में एंट्री हो गई, मार्च 2020 आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा बिजनेस इनका माइनस में चला गया एंड लगातार 7 से 8 क्वार्टर माइनस में था, जो कि इस वक्त कंपनी ने कहा था कि हम लोग वापस प्रॉफिटेबल यहाँ पे होंगे एंड वैसे ही होते हुए देखने को यहाँ पे मिला भी है। सो अगर आप ये बिलीव करते हो कि यहाँ पे मल्टीप्लेक्स का बिजनेस अच्छा होगा तो आप ज़रूर कंटिन्यू करने के भी विचार यहाँ पे कर सकते हो। कुछ रिस्क फैक्टर की अगर हम लोग बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पे हम लोगों को कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो कंपैरेटिवली थोड़ा सा कम देखने को यहाँ पे मिलता है 17% के आसपास। बट यहाँ पे बाकी बचा हुआ माल है वहाँ पे F Is and D Is ने बहुत ही बड़ा कब्जा करके रखा हुआ है। कब्जा करना मतलब इन्वेस्ट करके रखा हुआ है। सो इससे एक थोड़ा सा तसल्ली मिलता है कि हाँ कंपनी अच्छा भी है, राइट। ये हमारे कोई पैरामीटर्स नहीं होते कि F I D S invest करे तो हम भी करेंगे करके, बट हमें पता है कि कंपनी इतनी कोई वाहियात कंपनी नहीं है एंड फंड रेजिंग के लिए बहुत सारे ऐसे डिसीजन यहाँ पे लेने पड़ते हैं। पब्लिक की बात करें यहाँ पे तो 20% के आसपास होल्डिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो जरूर अगर आप चाहो तो पहला स्टॉक पीवीआर को जरूर यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। चलिए आ जाते हैं सेकंड स्टॉक के ऊपर। वैसे सेकंड स्टॉक देखा गया तो रिवर्स कैटेगरी से मैं जाना चाहता था, बट चलिए यहाँ पे भी हम लोग कवर कर लेते हैं। तो कंपनी है दोस्तों वो है ICICI bank. Yes, ICICI bank बहुत ही रैपिडली ग्रो करते हुए देखने को मिल रहा है एंड शेयर प्राइस में भी वो सारी चीज़ें रिफ्लेक्ट होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। बाकी बैंकिंग स्टॉक्स आप लोगों ने देखे होंगे जैसे कि एचडीएफसी, कोटक, ये भी कोई ऐसे वैसे बैंकिंग स्टॉक्स नहीं है। नो डाउट हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं रिटर्न्स के मामले में अभी आईसीआईसीआई बैंक बहुत ही तेजी से ग्रो करते हुए देखने को मिल रहा है एंड वो दिन दूर नहीं है कि आईसीआईसीआई बैंक 6 लाख करोड़ का मार्केट कैप के साथ यहाँ पे सस्टेन रह के आगे बढ़ सकता है। सस्टेन मैंने इसलिए कहा क्योंकि 6 लाख करोड़ का मार्केट कैप आज इसने अचीव तो किया है, बट उसके ऊपर टिकना इंपॉर्टेंट है। फिलहाल की अगर हम लोग बात करेंगे, ये देखिए जो क्लोजिंग हुई है उसके हिसाब से 598432 करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है, बट 6 लाख करोड़ का मार्केट कैप आज इस कंपनी ने टच किया था एंड ऐसा करने वाली ये भारत की 7वीं कंपनी हम लोग को बनते हुए देखने को यहाँ पे मिली थी। सो बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है एंड आईसीआईसीआई बैंक जैसे मैंने आप लोगों को बताया एक साल आप देख सकते हो 22% 23% के रिटर्न्स, ये खराब रिटर्न्स नहीं, खास करके मार्केट जब नीचे देखने को मिल रहा था, इंडेक्स जब नीचे देखने को मिल रहा था एंड जब इसके साथ ही बाकी कॉम्पिटिटर्स भी खराब परफॉर्मेंस देते हुए देखने को मिले थे, तब इसने 22% के पॉजिटिव रिटर्न्स दिए। इस बात को भूलना नहीं चाहिए। एंड 5 साल की बात करें दोस्तों तो 200% के आसपास के रिटर्न्स हम लोग को साफ-साफ देखने को यहाँ पे मिल रहा है। आप देख सकते हो बहुत बड़ी बात है, मतलब पैसा 3 गुना होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड डोंट फॉरगेट इसमें लगभग एक साल कोविड का वेस्ट चला गया। अभी क्या करें, वो तो लाइफ का ही पार्ट है हम लोग बोल सकते हैं, बट अगेन लेसन क्या मिलता है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी। ये निशाना, ये, ये निशानी रहती है दोस्तों कि वो क्या करते हैं, यस बीबी मतलब बाउंस बैक करते हैं। एंड आज आप देख सकते हैं कंपनी बिल्कुल टॉप लेवल पे है। सो डेफिनेटली आईसीआईसीआई बैंक भी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ पे देता चला जा रहा है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया भी था कि मुझे पर्सनली ये अंडर वैल्यूड लगता है, ये एटलीस्ट 1500 1400 उस रेंज में होना चाहिए, ये मैं कई टाइम से आपको बोल रहा हूँ। एंड ये जब तीन सौ तेईस रुपये पे भी था, मुहूर्त ट्रेडिंग का वीडियो आप लोग चाहो तो देख सकते हो। मुहूर्त ट्रेडिंग मतलब आपको पता है दिवाली दीपावली के वक्त मुहूर्त ट्रेडिंग का समय रहता है, तब मैंने आप लोगों को बताया था कि पर्सनली मैं तो आईसीआईसीआई बैंक के साथ जाना पसंद करूंगा, तब ये तीन पे था, आज आप देख सकते हो साढ़े आठ सौ के ऊपर देखने को यहाँ पे मिल रहा है। प्राइस है, प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है, साढ़े आठ सौ है मतलब क्या नीचे नहीं जाएगा, वापस नीचे भी आ सकता है। बट लॉन्ग टर्म की अगर हम लोग बात करें, आईसीआईसीआई बैंक हम लोग को ग्रो ही होते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि सबसे मेन चीज़ एनपीपी, एनपीपी मतलब कंपनी का प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है, प्रोविजन लगातार घट रहा है एंड एनपीए भी लगातार घट रहे हैं, जो कि हमें इंडिकेट करते हैं कि बहुत अच्छा कर रहा है। एंड प्लस यहाँ पे इनके कॉम्पिटिटर की बात करें, कोटक या फिर एचडीएफसी, वो थोड़ा सा स्लो डाउन हो चुके हैं, तो ऐसे माहौल में आईसीआईसीआई बैंक और भी एक्सेलरेट कर सकता है। ये भी चीज़ आप लोग यहाँ पे चाहो तो थोड़ा बहुत स्टडी कर सकते हो। सो ये दो स्टॉक्स है, आईसीआईसीआई बैंक एंड पीवीआर, इनमें हम लोगों को एक गजब का यहाँ पे एक टर्न अराउंड देखने को मिल रहा है, राइट। एंड इसके चलते हम लोग कह सकते हैं आने वाले समय में ये अच्छा कर सकता है। ये मैंने आप लोगों को स्टडी के हिसाब से सारी बातें बोली है। सो दोस्तों, वीडियो क्लोज होने से पहले भी मैं आप लोगों को अगेन आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी याद दिलाना चाहूँगा। यहाँ पे मैं वीडियोस बनाता हूँ रिकमेंडेशन देने के लिए नहीं कि ये खरीदो ये बेचो करके, बिल्कुल भी नहीं। सिखाने के लिए आपको रेफरेंस देना ही पड़ेगा कि कौन सी कंपनी क्या कर रही है क्या नहीं कर रही है। बिजनेस समझना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर आपको इन कंपनीज के बिजनेस के ऊपर ट्रस्ट है, अगर आपको लगता है कि आने वाले पाँच साल में 2025, 2026, 2030 में ये कंपनियां अच्छा ही बिजनेस करेंगी, तो आप ज़रूर इन कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करके आगे बढ़ सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं इनके बिजनेस में दम नहीं है, देन स्ट्रेट अवे आप इन कंपनीज को इग्नोर भी कर सकते हो। बट बिजनेस के हिसाब से आपका डिसीजन होना चाहिए, ना कि शेयर प्राइस के हिसाब से। सो जरूर आप अपनी राय भी कमेंट सेक्शन में चाहो तो यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। सो वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर आप लोगों को सारे videos free of cost provide कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।